मेरे प्यारे प्यारी विवर्स को मेरा प्यार बड़े सलाम मेरे प्यारी विवर्स आज हम बनाएंगे पालक के पोकोडरे बडी उल्मुक्ति वंदास में जिसको आप एक बार प्राय करेंगे तो आप इसके फैन हो जाएंगे सली अब बगैर देर के स्कीर रसिटिकी जानी बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलिएगा यहाँ पर दोस्तों मैंने पालक के पत्रे ले लिये हैं और साइट पर ही मैंने आलू की फिलिंग भी त्यार कर ली थी मेरे प्यार वी वर्स आलू की फिलिंग मैंने बिल्कुल रटीन के मसारा डाल कर यह बनाई है यहाँ पर हम बाउल लेंगे इसके अदम थोरा सा बेसन शामिल करेंगे मेरे प्यार वीवर्ज आपने बेचन की कमार्टी अपने पत्तों के इसाब से लेनी है मेरे प्यार वीवर्ज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस करलर हल्दी नमक और लाल मिर्ड शामिल कर दीजेगा देंबी इसको मिक्स करेंगे और ठोट झोड़ा पाइप कर इसकी बेना शटार्ट कर देंगे यहां पर आप देख थाते हैं इस्टरी की कंसिस्टेंसी आपने भी बिल्कुल इसी तरह कि क्ासिस्टेंसी कर ली है मेरे प्यार वीवर्स ये इतने यमी और इतने डिलीशन रेस्पी बनती है कि जिसको खाने के बाद आप ये तक भूल जाएंगे कि इस रेस्पी को क्या नाम देना है मेरे प्यार वीवर्स ये रेस्पी प्रकॉर्यर्स मौसों की छुटी कर देगी अब यहां पर हम अपने पालक का पता लेंगे इसके मैं आलो की फिलिंग लगाएंगे आलो की फिलिंग लगाने के बाद हम इसको एक साइट से फॉल्ड करना स्टार्ट कर देंगे मेरे प्यार वीवर्स पालक के पत्ते के दर्मियां जो डंडी होती हैं वो इसको उपर से रिमूब कर देंगे इसे तरीके से मैंने अपने सारे पत्ते रेडी कर लिए है मेरे प्यार वीवर्स हम अपने पालक का पकोरा लेंगे इसको हम सलरी के अंदर डिप करेंगे सलरी के अंदर डिप करने के बाद हम इसको फ्राइ कर लेंगे मेरे प्यार वीवर्स इसे परिके से हम अपने सारे पते फ्राइ कर लेंगे यहां पर दोस्तो मैंने गी को गरम कर लिया है अब वन बाई वन करके हम इसके अंदर अपने रोल शामिल करेंगे और देन इसको फ्राय कर लेंगे दोस्ताब आप बताएं इस रेसिपी को हम क्या नाम दें हम इसको पकोड़ा कहें पालक रोल कहें जल्द जल्दी कुमेंट कर दीजिए दो से तीन मेंट के बाद दोस्तों हम इसकी साइट्स को चेंज करेंगे और यहां पर हमारी रेसिपी रेडी हो चुकी है से माशाललह आप देख सकते हैं इसकी फाइनल लुक यह कितने यह में कितने कर रेस्पियर के यह डिलीशिस पालब पकोरे बनी है मेरे पैर वीवर्स यह बिल्कुल यह रेस्पिया है आप एक बाद सेसिपी को जुरू ट्राइ करिएगा इंशाला यह रेस्पिया आपको और आपके फैमिली मेंबर्स को बहुत पसंद आएगी अगर आप गर मेहमान आते हैं तो आप उनको कुछ मुखसी बना कर दिना चाहते हैं तो आप यह रेस्पिया कीजिए इंशाला मेहमानों को भी रेस्पिया बहुत पसंद आएगी मेरे प्यार वीवार्स आप हमारे चैनल मूद इस फूर अफिशल चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुर भी मत बूलेगा ताकि आलों वीडियो स्पियों की सुचना सबसे पहले आपको मिले और जना बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए गा चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए गा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए गा इससे हमें और ज्यादा मोटिविशन मिलती है टीक यर गुडबाई और अलाहाफियत